भारतीय स्टेट बैंक आपका स्वागत करता है।
आज हम बैंक खाते के बारे में जानेंगे, बैंक खाता खोलने की प्रक्रिया और उसके फ़ायदे के बारे में जानेंगे। बैंक खाते के अनेक फ़ायदे हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि खाते में रखे पैसे सुरक्षित रहते हैं। इसके अलावा खाते में रखे पैसों पे ब्याज भी मिलता है। इसी एक खाते के माध्यम से आप विभिन्न बीमा योजनाओं का भी लाभ ले सकते हैं।
राम राम, आओ मैनेजर साहब।
जानते हो ना, गांव में खाता खुलवाने का कैंप लगा है। अब मैं तुम्हें खाता खुलवाने के और फायदे बताता हूँ। मनरेगा के भुगतान, स्कूल में पढ़ रहे बच्चों की छात्रवृत्ति, सरकारी योजनाओं की सब्सिडी आदि सरकारी लाभ भी बैंक में जमा होंगे, इसलिए भी खाता खुलवाना जरूरी है।
तब तो सरकारी अनुदान मिलना सुरक्षित हो जाएगा।
और हाँ, दूर के किसी अन्य गांव या शहर में रहने वाले रिश्तेदारों, जान पहचान वालों को भी बैंक से आसानी से रुपए भेजे जा सकते हैं, जो उसी दिन उन्हें मिल जाते हैं और वो जब चाहे निकाल भी सकते हैं। तो अब बताओ, खाता खुलवाना जरूरी है ना?
मेरा खाता कैसे खुलेगा?
अच्छा ये बताओ, क्या तुम्हारे पास आधार कार्ड है?
हाँ साहब है।
बहुत अच्छा, फिर तो आपका खाता खोलना और भी आसान हो गया।
आप आधार कार्ड, मनरेगा कार्ड या फिर पैन कार्ड, इसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट और वोटर आई कार्ड, इन सब की सहायता से आसानी से अपना बैंक खाता खोल सकते हैं।
पर साहब हम तो मजदूर लोग हैं। अब हम बैंक में जमा करने लायक पैसे कहाँ से लाएं?
आप बैंक में दस रुपए जैसी छोटी रकम भी जमा कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई बहुत बड़ी रकम हमेशा जमा करने की ज़रूरत नहीं है। खाते में पैसे कम हो या ज़्यादा, बैंक ब्याज देने में कोई भी भेदभाव नहीं करती है। और एक बात का ध्यान अवश्य रखें, विभिन्न सरकारी योजनाओं का पैसा पाने के लिए अलग-अलग बैंक खातों की आवश्यकता नहीं होती है। आप किसी भी एक बैंक खाते के माध्यम से सभी सरकारी योजनाओं का लाभ ले सकते हैं।